नमस्कार, आप सुन रहे हैं Radio Hindustan और मैं हूँ आपके साथ आरजे अंजू। Kisi ne kheenche baal to kahin chale laat ghunse। ढिशुम ढिशुम में एक पार्षद बेहोश। ये wwe का रिंग नहीं, दिल्ली एमसीडी की है तस्वीर। एमसीडी सदन के इस शर्मसार कर देने वाले दृश्य के बाद दोनों दलों के नेता एक दूसरे पर जुबानी हमला कर रहे हैं। दिल्ली एमसीडी की स्टैंडिंग कमेटी के चुनाव के बीच दिल्ली सिविक सेंटर में आम आदमी पार्टी और भाजपा पार्षदों के बीच जमकर मारपिटाई हुई। इसके बाद सदन को 27 फरवरी सुबह 11 बजे तक स्थगित कर दिया गया। शुक्रवार को सदन में वैसा ही नजारा देखने को मिला जैसा 36 घंटे पहले देखने को मिला था, जब जूठे सेब और पानी की बोतलों को aap और bjp नेताओं ने एक दूसरे पर फेंका था। लेकिन शुक्रवार को एमसीडी का सदन wwe का रिंग बन गया था, जब aap bjp के पार्षद एक दूसरे पर लात घूंसे बरसाते नजर आ रहे थे। सदन में दोनों दलों के पार्षद बेकाबू हो गए थे। इस दौरान एक पार्षद बेहोश भी हो गए। bjp का एक वोट अमान्य घोषित किए जाने के बाद जो हंगामा शुरू हुआ वो देखते ही देखते मारपीट में बदल गया। एमसीडी सदन के इस शर्मसार कर देने वाले इस दृश्य के बाद दोनों दलों के नेता एक दूसरे पर जुबानी हमला कर रहे हैं। सामने आए वीडियो में देखा जा सकता है कि कोई किसी के बाल पकड़कर नोच रहा था तो कोई फिल्मी अंदाज में fight करता नजर आ रहा था। इस डिशुम डिशुम में एक पार्षद बेहोश भी हो गए। इस झड़प को लेकर aap विधायक आतिशी ने bjp पर गुंडागर्दी करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि आज bjp ने अपनी गुंडागर्दी, अपनी लफंगई का नमूना पेश किया है। स्टैंडिंग कमेटी का चुनाव शांतिपूर्ण हुआ, लेकिन जैसे ही bjp को लगा कि वो हार रहे हैं तो उन्होंने हमारी मेयर शैली ओबेरॉय पर स्टेज पर चढ़कर हमला किया। उन्हें जान बचाकर भागना पड़ा। आतिशी ने कहा कि बाहर bjp के पुरुष पार्षदों ने मेयर पर शारीरिक, शारीरिक रूप से हमला किया। ये भाजपा की क्या गुंडागर्दी है। aap विधायक ने कहा कि चुनाव हार गए तो अपनी हार को मानो। जब समझ आ गया कि हार रहे हैं तो इन्होंने मार पिटाई शुरू कर दी। सत्ताईस फरवरी, सत्ताईस फरवरी के लिए सदन को स्थगित कर दिया गया है। वहीं दिल्ली मेयर शैली ओबेरॉय ने भी bjp को घेरा और कहा कि भाजपा पार्षदों ने सारे मतदान के कागज फाड़ दिए और अब स्टैंडिंग कमेटी के चुनाव को फिर से कराने की मेरी जिम्मेदारी बनती है। उन्होंने कहा कि हमने सदन को 27 फरवरी के लिए स्थगित कर दिया है और उसी दिन फिर से चुनाव होगा।
दूसरी तरफ bjp नेता विजेंद्र गुप्ता ने आम आदमी पार्टी और सीएम अरविंद केजरीवाल पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, हम आम आदमी पार्टी के नेता अरविंद केजरीवाल की कड़ी निंदा करते हैं। भाजपा के 10 से अधिक पार्षदों को चोट आई है और उनका मेडिकल हो रहा है। जिस तरह से चुनाव परिणामों को बदलने की कोशिश की गई, ऐसा दिल्ली के इतिहास में कभी नहीं हुआ। bjp नेता ने कहा कि स्टैंडिंग कमेटी के चुनाव में छह सदस्यों को चुना जाना था, जिसमें तीन सदस्य भाजपा और तीन सदस्य आपके चुने गए। उन्होंने आरोप लगाया कि एक सदस्य आपका हार गया और उसको जिताने के लिए यह पूरी कवायद की गई और परिणामों के साथ छेड़छाड़ की गई। हम इस मामले में सीबीआई की मांग करते हैं। bjp आपके नेताओं ने लगाए एक दूसरे पर आरोप, जबकि bjp नेता अमित खरखरे ने आम आदमी पार्टी के पार्षदों पर आरोप लगाया, उन्होंने मुझे नीचे गिराकर मेरे गले पर पैर रखकर मारने की कोशिश की। हम देश और लोगों की सेवा करने आए हैं, हम इस काम के लिए नहीं आए। हम सड़क छाप लोग नहीं हैं, हम त्याग पत्र देने के लिए तैयार हैं। हम इन गुंडों के साथ बैठकर सदन चलाएंगे। जबकि आप पार्षद सुरेंद्र कौशिक ने bjp पर आरोप लगाते हुए कहा कि भाजपा के पार्षदों ने हमारे मेयर पर हमला किया है। कौशिक ने आरोप लगाया कि bjp के पार्षदों ने मेयर को मारा है। तो इसी के साथ मैं लूंगी अनुमति। Radio Hindustan पर हमारे साथ अपना साथ बनाए रखिए देश विदेशों की अन्य खबरें जानने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।